हलो फ्रेंड्स, मैं आप सब की निव गार्डनर फ्रेंड, आज मैं आप सब को कुछ ऐसे पोधों से मिलवाना चाहती हूँ, जो ऑक्सिजन प्लांट हैं, जो हमारे घरों की हवा को सुध्ध करते हैं, फ्रेंड्स, जैसा की आप जानते हैं, दिल्ली और दिल्ली NCR में कितना ज्यादा प्रदूसर्ण है, इस प्रदूसर्ण से हम सक बहुत परेशान हैं, इसलिए इस प्रदूसर्ण से बचने के लिए हमें अपने घरों में कुछ ऐसे अक्सिजन प्लांट लगाने चाहिए, जैसे की ये एरिका का प्लांट है, ये देखे फ्रेंड्स, ये इंडोर प्लांट भी है, और आउट्डोर प्लांट भी है, ये देखे फ्रेंड्स, इसे अपने घर में ऐसी जगह रखिये, जहां पर सुबह की एक या दो घंटे की हलकी धूट मिलती हो, फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से सर्वाइब करेगा ये, और दूसरा प्लांट है, ये तु आगन में, छाटपर, बालकनी में जरूर जगह दीजिए, और तीसरा पौद है, ये मने प्लांट का, ये भी बहुत अच्छा ऑक्सीजन प्लांट है, हमारे घर की हवा को शुद्ध रखता है, ये इंडोर प्लांट भी है, इसे आप अपने घर के अंदर भी रख सकते हैं, और घर के बाहर भी रख सकते हैं, बस घर के बाहर भी इसे भी ऐसे ही रखिए कि सुबह की गहंटे दो गहंटे की हलकी धूप मिले, ये बहुत अच्छे प्लांट हैं, हमें इन हैं अपने घर में जरूर रखने चाहिए, और एक प्लांट ये भी है फ्रेंट्स, इसने एक ये भी हमारे घर के अंदर बहुत अच्छे सा सर्वाइब करता है, इसलिए इसे घर के अंदर जरूर जगह दीजी, ये हमारे घर को, घर के वातावरण को सुधर रखता है, अगर आप कहीं जा रहे हैं, 5-6 दिन के लिए, तो अगर ये घर के अंदर रह जाता है, तो कोल दिक यह पेड़ खराब नहीं होगा, इसे अपने घर में जरूर लगाए, यह बहुत ही अच्छा oxygen plant है, और एक रहा यह aloe vera plant, यह भी medicinal plant भी है और oxygen plant भी है, बहुत ही अच्छा, यह हमारे घर में जरूर होने चाहिए, यह हमारे घर की हवा को सुधर रखते हैं, इसलिए इसे अप friends, किस किस के घर में यह plant हैं, हमें comment करके जरूर बताईए, कैसा लगा आपको हमारा यह वीडियो, अगर पसंद आया है, तो like, share, subscribe करिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो जरूर सस्क्राइब करिए, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का notification आप तक पहुँच सके, तब तक के लिए, ओके, टाटा, बाई बाई, थैंक यू,